तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। यार गाना सुन रहा था लेकिन क्या करें, क्लास लेना है तो आपका क्लास तो शुरू करना ही पड़ेगा। चलिए तो सब कोई त्याग कीजिए, मैंने भी त्याग किया आप लोग को पढ़ाने के लिए, ठीक है। चलिए सुबह को भोरे उठ के आपका कंटेंट रेडी किया हूँ एंड फ्रेश होके आपका वीडियो रेडी कर रहा हूँ। देखिए digital education में SKMU Dumka की ओर से अगर आपका पेपर 75 मार्क्स का ही आएगा तो दो कंडीशन हो सकता है। पहला कंडीशन सब्जेक्टिव और दूसरा कंडीशन ऑब्जेक्टिव। इसके वाला तीसरा तो नहीं ना होगा यार, ठीक है। तो मैंने सब्जेक्टिव का पेपर दे दिया है, पूरा का पूरा पूरा दे दिया है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करवा दिए हैं, प्रीवियस ईयर भी। अब बात आता है कि ऑब्जेक्टिव आएगा तो हम क्या करें। ऑब्जेक्टिव आएगा तो दोस्तों मैं पेपर दे रहा हूँ, ठीक है। टोटल यहाँ पे 150 क्वेश्चन है, कितना 150 क्वेश्चन है digital education के, जो कि पूछा गया पेपर है bbmku Dhanbad university में digital education semester 1 में। आपका semester 2 है लेकिन syllabus सबका सेम होता है digital education में। ऐसा नहीं कि digital education में आपको साइंस के बारे में, बायोलॉजी के बारे में पढ़ना पड़े। digital education मतलब कंप्यूटर से जुड़ा ही और एजुकेशन से जुड़ा ही पढ़िएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आए थे वहाँ पे। वहाँ पे पूरा का पूरा पेपर इंग्लिश में आया था, सभी के सभी पेपर इंग्लिश में। 50 क्वेश्चन थे प्रत्येक सेट में, प्रत्येक क्वेश्चन 1.5 मार्क्स का। अगर आपका पेपर इस तरह से आता है तो आप भी फेल कर जाइएगा, नो डाउट। 60% बच्चे फेल कर जाएंगे अगर आपका भी पेपर ऐसा आता है तो, ठीक है। और चीटिंग नहीं चलता है तो, क्योंकि bbmku के बच्चे 60% गए पानी में, ठीक है। चलिए देखते हैं, आप लोग फेल मत कीजिएगा, इसीलिए पेपर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है हमारा बफर। आप बोलिएगा भाई मुझे इंग्लिश नहीं आता है, यार मुझे भी नहीं आता है, यही मान लो, बस सुनो फिर भी पढ़ो यार, ठीक है। Buffer is a temporary storage of, तो बफर जो है कहाँ का एक अस्थायी स्टोरेज माध्यम है, ठीक है। तो देखिए बफर इनपुट और आउटपुट डिवाइस के लिए एक अस्थायी यानी कि टेम्पोररी स्टोरेज है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 2, इसमें पूछा गया है कि which of the following is not an output device, इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है कि which of the following is not a output device. तो डिवाइस दो प्रकार के होते हैं कंप्यूटर में, ठीक है। हार्डवेयर दो प्रकार के होते हैं कि इनपुट एक आउटपुट। इनपुट वो होते हैं जिससे हम लोग कंप्यूटर के अंदर सूचना डालते हैं, और आउटपुट वो होता है जो कंप्यूटर के द्वारा सूचना दिए गए को हम तक पहुंचाता है, ठीक है। तो मॉनिटर तो सूचना हम तक पहुंचाता है, यह एक आउटपुट डिवाइस है। टच स्क्रीन, जैसे हम मोबाइल पर टच करते हैं तो वो अंदर की ओर ले जाता है, ठीक है। तो यह हमारा एक इनपुट डिवाइस है। और यहाँ पे पूछा भी है कि इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो टच स्क्रीन नहीं है क्योंकि यह एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 3, इसमें पूछा गया है कि which of the following is usually connected to a computer with the help of cable. इनमें से किसका उपयोग करके हम लोग, सॉरी, किसका केबल के उपयोग के सहायता से कंप्यूटर को कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो केबल जो चार्जर होता है ना, जिस तरह से उसी तरह से केबल से कनेक्ट करके हम लोग किसको कंप्यूटर से जोड़ सकते हैं। तो सिंपली इसका आंसर हो जाएगा पेरीफेरल डिवाइस का, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा फोर नंबर। इसमें पूछा गया है कि which of the following is not a pointing device. Pointing मतलब दोस्तों जिससे हम लोग टच करते हैं कुछ भी। तो देखिए माउस से तो हम लोग टच करते हैं कंप्यूटर में, ठीक है, पॉइंट करते हैं, क्लिक करते हैं। जॉय स्टिक, लाइट पेन, डिजिटाइजर, तो देखिए ये सभी पे जो है पॉइंटिंग डिवाइस है, लेकिन यहाँ पे मैं कंफ्यूजन हो गया है, ठीक है, और मैं इसको यहाँ पे ज़्यादा डिजिटाइजर सेफ मानूंगा, लेकिन ये क्वेश्चन कंफ्यूजेबल है, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन होते हैं ऐसा जो आपको कंफ्यूजन में डाल देंगे। अगला है हमारा which port connects a special type of music instruments to sound card, ठीक है। तो इनमें से कौन सा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट साउंड कार्ड को कनेक्ट करता है? दोस्तों इसको बोलते हैं हम लोग मिडी, नाम सुने हैं मिडी, छोटा सा होता है, और इसका फुल फॉर्म क्या होता है? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल रिकॉग्नाइजेशन करके कुछ होता है फुल फॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा which of the following is not a output device. इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? आउटपुट डिवाइस नहीं होगा तो क्या होगा? इनपुट डिवाइस होगा। तो देखिए हेडफोन हमारा क्या है? हेडफोन जब हम लोग सुनते हैं तो वो तो आउटपुट है यार, गलत मारा है इसको। स्कैनर सही होगा। स्कैनर जैसे हम लोग कंप्यूटर में डाल दिए तो स्कैनर पर डालते हैं और वो कंप्यूटर पर छप जाता है, तो वह कंप्यूटर तक सूचना को पहुंचा रहा है, यानी कि अंदर लेके जा रहा है, तो इनपुट हो जाएगा, ठीक है। जिसका क्वेश्चन पेपर है वो लड़का गलत कर दिया या लड़की जो भी थी, ठीक है, गल से है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। यार दाढ़ी बढ़ गया, अरे खुजला आ रहा है यार। चलिए नेक्स्ट है हमारा कि what does A P I stand for. तो ए पी आई का फुल फॉर्म पूछा गया है। ए पी आई का फुल फॉर्म होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, ठीक है, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर है हमारा एट। इसमें पूछा गया है कि they normally interact with the system by user interface provided by the application software, ठीक है। तो दैट मीन्स कि आ, मतलब क्या बोलते हैं, हम लोग कंप्यूटर में काम करते हैं तो हम लोग क्या कहे जाएंगे सिंपल से भाषा में, ठीक है, तो हम लोग कहे जाएंगे यूजर, ठीक है, उपयोगकर्ता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, उपयोगकर्ता, यूजर। नेक्स्ट है हमारा which of the following is not a way of acquiring software. इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर एक्वायरिंग करने का एक सही तरीका नहीं है, ठीक है, या सही रास्ता नहीं है, ठीक है। तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, आ, इसका राइट आंसर हो जाएगा option four, duplicating the software, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें पूछा गया है कि which of these is not a mobile app, इनमें से कौन सा एक मोबाइल ऐप नहीं है? तो व्हाट्सएप मोबाइल ऐप है, हाँ बिल्कुल है जी, व्हाट्सएप ऐप इसका नाम है। ट्विटर ऐप है, इंस्टाग्राम भी ऐप है, लेकिन गूगल क्या ऐप है? नहीं, गूगल एक जो है सिस्टम ऐप है, ठीक है, मोबाइल ऐप नहीं है, ये सिस्टम ऐप है। गूगल को आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑलरेडी मोबाइल में स्टोर होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा गूगल, यह एक हमारा वेब सर्च इंजन है गूगल, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा which device, which device convert human under, क्या बोला गया है यार, which device converts human understandable data and program into a form that computer can understand and process. यानी कि सिंपल सा बात में पूछा गया है कि हम लोग उस चीज़ को क्या बोलेंगे जिसके माध्यम से हम कंप्यूटर को कोई सूचना देते हैं। तो अभी मैंने बताया कि वह डिवाइस कंप्यूटर में हार्डवेयर दो प्रकार का होता है, एक इनपुट आउटपुट। एक वो जो कंप्यूटर को सूचना देता है, तो सिंपल वही पूछा गया है जो कंप्यूटर को अंदर सूचना लेके जाता है उसको क्या बोलते हैं, तो बोलते हैं इनपुट डिवाइस, ठीक है। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो कंप्यूटर के अंदर सूचना लेके जाए इनपुट, जो कंप्यूटर के अंदर के सूचना को बाहर लेके आए उसको आउटपुट, ठीक है। बाहर मतलब आउटपुट और अंदर मतलब इनपुट, सिंपल सा बात। नेक्स्ट है कंट्रोल शिफ्ट एंड अल्ट। अगर आपने कीबोर्ड देखा होगा तो कीबोर्ड में एक अल्ट बटन होता है, एक शिफ्ट, ठीक है, कंट्रोल, ये सभी जो है हमारे किस प्रकार के बटन हैं। तो दोस्तों ये सभी हमारे जो है मॉडिफायर बटन हैं, मॉडिफायर या फिर इसको हम लोग कॉम्बिनेशन की भी बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा which of the following is an operating system, which of the following is not an operating system, इनमें से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा विंडो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, तो ये दोनों तो होगा नहीं। ओरेकल भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, लेकिन जो हमारा डॉस है ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। डॉस का फुल फॉर्म होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। डिस्क, एक मिनट यार क्या पूछा गया है, सॉरी सॉरी सॉरी, डॉस भी है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम यार, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम तो इसका फुल फॉर्म में होता है। ओरेकल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ओरेकल। आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन, आप बोलिएगा ये ओरेकल क्या होता है, ओरेकल क्या होता है, हम्म, कैसे समझाऊं यार। देखिए अगर आप इंटरनेट पर सर्च मारिएगा ना ओरेकल क्या होता है, एक प्रकार के यह सिस्टम होता है, ठीक है, सिस्टम होता है और सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा, अच्छे से मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया यार, जब मैं खुद एक्सप्लेन नहीं कर पाता हूँ तो मुझे भी रिग्रेट फील होता है, लेकिन क्या करूँ, सब चीज़ें तो मैं भी नहीं बता पाऊँगा ना, क्योंकि सब चीज़ों की जानकारी मुझे भी नहीं है। नेक्स्ट है हमारा a person who design the program in a software package is called, ठीक है। तो जो व्यक्ति प्रोग्राम को डिजाइन करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं सिंपल वे में, ठीक है। तो जो व्यक्ति प्रोग्राम को डिजाइन करता है या प्रोग्राम को बनाता है उसको हम लोग बोलते हैं सिस्टम प्रोग्रामर्स, ठीक है, सिस्टम प्रोग्रामर्स, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा which of the following is the extension of notepad, ठीक है। तो देखिए नोटपैड का एक्सटेंशन क्या होता है, जब आप लोग ए डी सी ए या फिर कंप्यूटर क्लास जाते हैं तो आपको सबसे पहले नोटपैड सिखाया जाता है, ठीक है। तो नोटपैड का एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी, ठीक है। वर्डपैड का क्या होता है जान लीजिए, तो डॉट, अ, होता है डी ओ सी, ठीक है, और एम एस वर्ड का dot D O C X, ठीक है, इतना जान लीजिए। एम एस वर्ड, एक्सेल का जानिएगा तो एक्सेल का होता है dot X L S X, ये होता है एक्सेल का, ठीक है, एम एस एक्सेल का। पावर पॉइंट का, चलिए इतना काफ़ी है यार। नेक्स्ट हमारा which of the following is a single user operating system, ठीक है। तो इनमें से कौन सा एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पे विंडो। विंडो एक सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे विंडो होगा या Mac M S DOS, sorry sorry M S DOS हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, विंडो मत मारिएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन है which of which of the following is not application software, इनमें से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है हमारा, ये जो आप देख रहे हैं एम एस विंडो सेवन, मतलब विंडो सेवन, यह एक हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। यानी कि जब आप कंप्यूटर लेते हैं तो उसमें आपको विंडो डालना होता, पहले से होता है window ten, window seven, window eight, window eleven, ठीक है। तो जनरेशन होता है, तो आपको विंडो सेवन एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है, बाकी वर्ड पैड, नोट पैड, ये सभी आपके पार्ट्स हैं। जैसे एम एस ऑफिस का पार्ट है ये वाला, ठीक है, फोटोशॉप, ये सब अलग अलग पार्ट्स हैं इसके प्रोग्राम में, छोटे छोटे प्रोग्राम। नेक्स्ट है हमारा which represents the user home directory, ठीक है। तो होम डायरेक्टरी के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, ठीक है। तो होम डायरेक्टरी के लिए हम लोग टिल्ड का यूज करते हैं। टिल्ड ये होता है टिल्ड, ठीक है, इसका ऐसा साइन होता है थोड़ा सा टेढ़ा जैसा, ये हो गया हमारा टिल्ड, मतलब यार ऐसा से ऐसा, ठीक है, ये होता है टिल्ड, ये होम डायरेक्टरी का सिंबल होता है। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे जो साइन मारा है ना उसको काट दिया है।
नेक्स्ट है हमारा which of the following is an example of the input system या एन इनपुट सिस्टम। इनमें से कौन सा एक इनपुट सिस्टम का उदाहरण है? स्पीकर अंदर के साउंड को बाहर करता है तो यह तो एक आउटपुट हो गया। डीएलपी प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर से हम लोग बाहर में देखते हैं तो यह भी आउटपुट हो गया। बारकोड रीडर, जो हम लोग बारकोड रीडर में जैसे आपका एडमिट कार्ड है तो वहाँ पे बारकोड को रीड करता है तो वो अंदर चला जाता है, तो यह हमारा एक इनपुट हो गया सी नंबर, ठीक है, उन्नीस का सी। बीस नंबर देखते हैं, इसमें पूछा गया है कि what type of commands are required to perform various task in DOS, ठीक है। तो किस कमांड का यूज किया जाता है डॉस में काम को पूरा करने के लिए, ठीक है। डॉस का फुल फॉर्म क्या होता है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा एक्सटर्नल कमांड, ठीक है, एक्सटर्नल कमांड का यूज किया जाता है। आगे देख लेते हैं, पूछा गया है कि what is full form of PNG. PNG का फुल फॉर्म क्या होता है? दोस्तों पीएनजी का फुल फॉर्म होता है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक फाइल, ठीक है। पोर्टेबल नहीं यार, पीएनजी गलत है यार, पोर्टेबल नहीं यार, ठीक है, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक फाइल, और कोई ऑप्शन में भी तो नहीं है, इसी को मार दीजिए, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक फाइल्स। देखिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, लगभग डेढ़ सौ क्वेश्चन है, ठीक है, और आपका पूरा का पूरा PDF दिया जा रहा है, लेकिन सब इंग्लिश में है, ठीक है। तो एक चीज़ करना है आपको, जितना हो सके यहाँ से पूरा का पूरा PDF डाउनलोड करके रख लीजिए और जितना सॉल्व कर पाएँ सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे मैं सब क्वेश्चन अगर करवाऊँगा तो डेढ़ से दो घंटा लग जाएगा, फ़िलहाल पच्चीस क्वेश्चन तक जाते हैं, ठीक है। तो पीएनजी का फुल फॉर्म हो गया portable network graphic file, option बीस का राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा गया है कि एमएफडी का फुल फॉर्म क्या होता है। एमएफडी, एमएफडी का full form master file directory, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं next question, question number twenty three, इसमें पूछा गया है कि which shortcut key is use to maximise the document. Document को मैक्सिमाइज करने के लिए किस फाइल का यूज करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे फंक्शन की का यूज होता है, फंक्शन की की संख्या बारह होते हैं कंप्यूटर में, F one, F two, F three से कर करके एफ ट्वेल्व तक जाता है, ठीक है। तो फंक्शन की हम लोग यूज करते हैं control plus F ten maximise करने के लिए, मतलब कि बड़ा करने के लिए, ठीक है। अगर स्पेलिंग चेक पूछा जाए, स्पेलिंग चेक काफ़ी बार पूछा गया है, एफ सेवन का यूज करते हैं स्पेलिंग चेक के लिए, ठीक है, इस तरह से एफ सेवन ये हो गया। फिर है हमारा which of the following is not a valid file extension for audio. तो देखिए ऑडियो जब हम लोग सुनते हैं तो उसमें M P three, M P four होता है ना, मिड होता है, वेब होता है, लेकिन रार नहीं होता है, ठीक है, डॉट आर ए आर नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हमारा which device allow you to enter data and instruction into a computer, ठीक है। तो कंप्यूटर में डाटा का इंस्ट्रक्शन इन सब के लिए किसका यूज किया जाता है, ठीक है। तो अभी मैंने बताया कि दो टाइप से डिवाइस होते हैं। कंप्यूटर के अंदर कोई डाटा एंटर करना है, यहाँ पे क्या बोला गया है कि enter data and instruction into a computer, यानी कि कंप्यूटर के अंदर आपको कुछ भेजना है तो हम लोग इनपुट डिवाइस का यूज करेंगे। ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एल यू का फुल फॉर्म जान सकते हैं। एल यू का फुल फॉर्म होता है arithmetic logic unit. C P U का फुल फॉर्म सबको जानता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है इसको, ठीक है। देखिए बहुत सारा यहाँ पे है और इन सब का क्वेश्चन का आंसर कहाँ से मिलेगा यार, यही तो दिक्कत है ना। मैं तो बता दूंगा तो अब तो हो जाएगा, लेकिन नहीं बताऊंगा तो आपको सर्च करना पड़ेगा। लेकिन कोई बात नहीं, मैंने तीन वीडियो digital education का बना रखा है डी का, ठीक है। ये तीनों वीडियो 150 क्वेश्चन का, अगर आपको चाहिए वीडियो तो मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तीनों वीडियो का लिंक, साथ ही ये PDF 150 का भी दे दूंगा, ठीक है। लेकिन आंसर नहीं मिल पाएगा, वही बात है। जैसी आपकी मर्जी, आपको जहाँ से पढ़ना है पढ़ सकते हैं, मैं वीडियो भी दे दूंगा और PDF भी दे दूंगा, ठीक है। लेकिन एग्ज़ाम आप लोग अच्छे से दीजिए, चलिए जो भी हो। और एग्ज़ाम होने के बाद जैसे आप लोग एग्ज़ाम सेंटर से बाहर निकलते हैं, अपना क्वेश्चन पेपर इस नंबर पे सेंड कर दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट डे पे जो एग्ज़ाम होगा ना उन सभी का बच्चों का हेल्प हो सके, ठीक है। उससे क्या होगा कि बच्चे फेल करने से बच जाएंगे, और प्रत्येक आदमी जब किसी का भला करता है तो आपका भी भला होता है, ठीक है। चलिए, शेयरिंग फॉर केयरिंग नाम तो सुना ही होगा, सॉरी नाम नहीं है यार, क्या है, तकिया कलाम है ना, शेयरिंग फॉर केयरिंग। चलिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट, अच्छे से एग्जाम दीजिए, जो भी होगा देखा जाएगा यार, ठीक है।